नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel engineer Gopal Patel पर। सो फ्रेंड्स, हम हैं यहाँ पर NPCIL के ऑफिशियल वेबसाइट पर, Nuclear Power Corporation of India Limited. तो फ्रेंड्स, बहुत सारे दोस्तों का बहुत सारा डाउट है, तो आप लोग वीडियो को पूरा देखिए। दोस्तों, मैं आप लोग को कई बार बोल चुका हूँ कि आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा तभी आप लोग को सॉल्यूशन मिल पाएगा। सिर्फ आप लोग कमेंट करते जाते हैं, तो इसलिए मैं बता रहा हूँ पहले ही कि आप लोग वीडियो को अंत तक देखिए, आप लोग का सारा डाउट समाप्त हो जाएगा कि आप लोग का एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड होगा, क्यों नहीं डाउनलोड हो रहा है, अगर डाउनलोड नहीं हो रहा है तो क्या करना है, ठीक है। और फिर कोई स्टूडेंट बोल रहे हैं कि मेरा नाम गलत डला गया फॉर्म में, तो क्या करना होगा। तो आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहिए फ्रेंड्स, ठीक है। तो आइए सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं यहाँ पर। सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पर कि आप लोगों का जो कल आया है प्लांट ऑपरेटर का एडमिट कार्ड नरौरा साइट का, ठीक है। नरौरा साइट का जो एडमिट कार्ड आया है प्लांट ऑपरेटर के लिए, तो आप लोगों को क्या करना है, अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं हो रहा तो, क्योंकि फ्रेंड्स NPCIL है जो आपको लिंक नहीं देता है स्पेशल कि आप लोग कैसे अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है। आप लोग को क्या करना होगा, आप लोग को सबसे पहले NPCIL के ऑफिशियल वेबसाइट पर आना होगा। तो यहाँ पर आप लोग NPCIL के ऑफिशियल वेबसाइट पर आइए, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, ठीक है। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। उसके बाद आप लोग को ये साइट खुलेगा और फिर आप लोग को क्या करना होगा, फिर आप लोगों को यहाँ पर देख रहे हैं सेकंड नंबर पर है recruitment of paramedical stipendiary training and non technical post of NAPS। तो सेकंड नंबर पर है और यहाँ पर आप लोगों को क्लिक करना होगा, ठीक है। यहाँ पर आप लोग क्लिक कीजिएगा, क्लिक कीजिएगा तो फिर ऐसा खुलेगा। फिर आपको यहाँ पर थोड़ा सा बैक जाना होगा। फिर आप लोग को क्या करना होगा, यहाँ पर लॉगिन करना होगा। जहाँ पर भी डाउट हो फ्रेंड्स, आप लोगों ने अगर NPCIL का किसी भी साइट का अगर फॉर्म भरा है तो आप लोग को सबसे पहले NPCIL का ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा, फिर आपको उस एडवर्टाइजमेंट पर जाना होगा, फिर आप लोग को क्लिक here पर क्लिक करना होगा, फिर आप लोग को जो लॉगिन का सेक्शन दिखता है इस पर आप लोग क्लिक करना होगा। लॉगिन के सेक्शन पर क्लिक कीजिएगा आप लोग, तो यहाँ पर आपको लॉगिन करने का आएगा। ये तो आप लोगों का प्री एग्जामिनेशन का बता रहा है, इसके इसका कोई मतलब नहीं था, ठीक है। यहाँ से देखिए मैं बैक करता हूँ और आप लोगों को यहाँ पर लॉगिन सेक्शन दिखेगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, यहाँ पर थोड़ा डिस्टर्ब कर रहा है, यहाँ पर लॉगिन हम लोग करते हैं। एक वहाँ बैक कीजिएगा, यहाँ देखिए यहाँ है लॉगिन, लॉगिन पर क्लिक कीजिएगा और अपना लॉगिन आईडी डालना है। जो आप लोगों ने फॉर्म भरते समय लॉगिन आईडी बनाया था, जो आपके ईमेल एड्रेस पर भी होगा और आपके मोबाइल के मैसेज में भी होगा। लॉगिन आईडी और पासवर्ड डालना है, ठीक है। और पासवर्ड डालिएगा, उसके बाद आप लोग को लॉगिन कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए मैं एक लॉगिन करके दिखाता हूँ आप लोगों को।
तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों मैंने लॉगिन कर लिया है, ठीक है। अब आप लोग को क्या करना होगा, अब आप लोग को यहाँ पर जाना होगा, अप्लाई का सेक्शन दिया है, अप्लाई पर क्लिक करना है आप लोगों को। अप्लाई पर क्लिक कीजिएगा आप लोग तो यहाँ पर देखिए पांच ऑप्शन दिखेगा, चार है change password, apply online, application status, update contact information. तो आप लोग को तीसरा नंबर पर क्लिक करना है एप्लीकेशन स्टेटस पर। तो एप्लीकेशन स्टेटस पर मैंने क्लिक किया। अब यहाँ से आप लोग को पता चल जाएगा दोस्तों कि आप लोग का एडमिट कार्ड आया ही नहीं। अगर एडमिट कार्ड नहीं आएगा तो सिर्फ यहाँ पर आप लोग को क्या लिखेगा, you have been shortlisted for written test, यानी आप लोग का, आप लोगों ने जो फॉर्म भरा है वो आप लोग का फॉर्म एक्सेप्ट कर लिया गया है, ठीक है। और यहाँ पर देखिए नीचे दिया गया है, क्या दिया गया है, click here to generate admit card for written test. ये हो गया फ्रेंड्स आप लोगों का। तो ये प्लांट ऑपरेटर के लिए फॉर्म भरा गया था, तो यहाँ पर प्लांट ऑपरेटर के लिए जो नरौरा साइट का है एडमिट कार्ड यहाँ पर दे दिया गया है। और नरौरा साइट का एग्ज़ाम 27 तारीख को भी है, 27 मार्च को भी है और 28 मार्च को भी, दो दिन एग्ज़ाम है। क्योंकि एक दोस्त ने मुझे कमेंट में बताया था कि उन्होंने आरटीआई किया था तो कितना फॉर्म भरा गया था, तो उसके लिए मैं अलग वीडियो बना दूंगा कितना कंपटीशन रहने वाला है और आप लोगों का तैयारी क्या रहना चाहिए, ठीक है। तो ये रह गया फ्रेंड्स आप लोगों का कि आप लोग कैसे अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप लोग अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं कर, कर पा रहे हैं तो मैंने आप लोग को कई बार बताया कि आप लोग Forgot Password कीजिए। तो Forgot Password पर आप लोग को यहाँ पर क्लिक करना होगा, ठीक है। Forgot Password के लिए आप लोग को यहाँ पर देखिए अप्लाई का ऑप्शन है ना, यहाँ पर अप्लाई का ऑप्शन भी है या फिर नीचे भी जा सकते हैं Forgot Password. Forgot Password पर क्लिक कीजिएगा आप लोग, तो फिर आप लोग को यहाँ पर देखिए क्या बोल रहा है, आप लोग को दो स्टेप बोलेगा, दो स्टेप करने के लिए बोलेगा। पहला स्टेप है क्या, click here to generate password change request. यहाँ पर क्लिक कीजिए आप लोग, यहाँ पर जैसे ही क्लिक कीजिएगा आप लोग, यहाँ पर देखिए एक नया खुलेगा और ये देखिए नीचे खुल गया है। यहाँ पर आप लोग का यूजर नेम आएगा। यूजर नेम में क्या डालना है आप लोगों का, तो जो फॉर्म भरते समय आप लोगों ने यूजर नेम बनाया था, जो कि आपके ईमेल एड्रेस पर भी उपलब्ध है और आपके मोबाइल के मैसेज में भी उपलब्ध है। फिर आप लोग को अपना डेट ऑफ बर्थ डालना होगा, फिर आपको अपना ईमेल डालना होगा, फिर आपको करेक्ट जो नीचे दिया गया ये डालना होगा। इसे आप लोग क्लिक कीजिएगा, ऐसे फिर आप लोग यहाँ पर जनरेट पासवर्ड चेंज रिक्वेस्ट कीजिएगा, तो आपके मोबाइल पर क्या जाएगा, एक ओटीपी जाएगा, ठीक है, एक ओटीपी जाएगा, आइडेंटिफिकेशन कोड। फिर यहाँ पर क्लिक कीजिएगा, देखिए reset and create new password using the identification code. अब यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ, ठीक है, यहाँ पर मैंने क्लिक किया तो देखिए आप लोगों को जो यूजर नेम है आपका डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है, ईमेल डालना है, फिर न्यू पासवर्ड डालना है। आप लोग को जो पासवर्ड बनाना है आप लोग अच्छे तरीके से बनाइए और उसको याद कर लीजिए। फिर न्यू पासवर्ड को कंफर्म करना है और आइडेंटिफिकेशन कोड जो आपका आया ईमेल पर, अभी जब फर्स्ट सेक्शन वाला आप लोग क्लिक यहाँ पर क्लिक कीजिएगा तो आपके ईमेल पर एक आइडेंटिफिकेशन कोड जाएगा।
वो यहाँ पर डालना होगा। उसके बाद फिर से आपको कैप्चा भरना होगा, फिर आपका क्रिएट पासवर्ड हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद फिर आप लोग अपना लॉगिन करके अपना Admit Card download कर सकते हैं। तो आप लोग को जानकारी समझ में आ गई होगी आशा करता हूँ फ्रेंड्स। और जहाँ पर भी आप लोग को डाउट है आप लोग ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। और आशा करता हूँ कि आप लोगों ने वीडियो पूरा देखा होगा। अगर आप लोगों ने वीडियो पूरा देखा होगा तो आप लोग को आराम से समझ में आ गया होगा कि आप लोग का फॉरगेट पासवर्ड कैसे करना है, Admit Card कैसे डाउनलोड करना है। और फिर आप लोग का बहुत सारे दोस्त कमेंट करें कि सर सिलेबस क्या है, तो उसके बारे में हम लोग अभी तुरंत नेक्स्ट वीडियो अपलोड करता हूँ। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। चैनल पर नए विजिट कर रहे हैं आप लोग तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, प्रेस कर लें बेल आइकन को, जिससे आगे हम latest videos, latest vacancy and important news के बारे में आप लोग को तुरंत जानकारी मिलती रहेगी। Thank you friends.